या यश्यस्वी मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मोहट यादर जी से आग्रे करें फुद्बोधन के लिए मेरे साथ सभी जोर से बोलेंगे भारत मातांगी आज के इस कारिकरम में हमारे बीच एक तरह से दस हजार करोड के काम कोई मामूली बात नहीं होती और भहुत सहचता के साथ हमारे लिए तीन भर से विक्यास के मामले में और नए नए आइडिया जित्ती बार बेठो जितनी बार बात करो माननी नितिन जी गड़करी जोड़दार अभिजन्दन करें हमारे भारत सरकार के सबसे लोकपरी मंत्री माननी नितिन गड़करी जी का आज की सवसर पर हमारे बीच में वर्चुल रूप से जुड़ेवे मद्पदेश विदान सबा के माननी अध्यक्ष और पुर्व केंद्री मंत्री माननी स्रीमान दरेन सिक जी तोमर साब समादर्णी स्रीमान जोत्रदाद सिंध्याजी सी सिंध्याजी जो हर सरकार के लोकपरी और एक के बाद एक सोगात दिये जा रहा है अभी गौलियर से परसो फिर गौलियर से आमदाबाद की एक नई फ्लाइट की सुभारम परसो होने वाला मैं सुभा की साली हूँ एक साथ सरकार बनने के बाद कितने प्रकार से कामों की सोगात मिलती जा रही है कोई एक विभाग पीछे हो तो बताएं कल ही हमने अपने बीच में माननी बीडी सर्माजी हमारे माननी अध्यक जी और सम्मानी मंच समय की कमिये पहला जी नहीं सरा कर दिया जोड़ार तालिया बजाय सारे के सारे मंचस्त अतित्यों के लिए हमने आज का दिन तो यह कई मायरों में अलग हटके है हजारों साल से मत्डि प्रदेश देश का प्रदेश होने के कारण से उत्तर दक्षिट पूरब पस्यम जहां कहीं भी किसी को भी आना जाना पड़ता था तो सरेव उसका मार्ग मत्यपदेश के ही मार्गों से निकलता था लेकिन काल के प्रवा में बाद में अलग-अलग संसादन चले उसके कारण से हमारी अपनी भूमी का फरक पड़िये और उसका परिणाम यह आया कि कई सारी संभावना जो हमारे यहां थी आजादी के बाद से जो अभी आखड़ा बताया कि लगबग 5000 किलोमेटर का जो हमारा 70 साल का रिकार्ड था और अभी आज लगबग कोने 10 साल हुए हम और ऐसे में वापस यह 5000 किलोमेटर का नया मार्ग बनाना यह बहुत बड़ी बात और ऐसे में खास करके यह कौन सा छेतर चूटा है अभी हा अब आज जने वाले मार्गों उसी का भी भूमी पूजन हम कर रहे हैं इसके साथ निमाड का निमाड से खरगोन के रास्ते से महाराष जाने के वह हमारे इसी कारिकरम से उसका भूमी पूजन लोकारवा समयाई की कमी है अनिता हमारे लगबक 17 जिले इसके लवाद कर पार और खास करके चंबल का बेड़ मालवा का बेड़ ये तो इसके अंदर जितने राजमार्ग है और अपने निगर्थ के किनारे बसे में मार गये जैसे मुरेना हो भिंड़ हो या एसे कई ड्यावरा हो सबके बाइपास मार्ग बनाने का काम इसी के साथ हो रहा है मैं उम्मीद क जर्णाओं के जिस प्रकार से हमारी अपनी अलग अलग प्रकार के विभागों की गती चल रही है आवा गमन के माध्यम से सबसे बड़ी भूमी का यही रहती है अगर राजमार्ज बनते हैं तो निश्य रूप से राष्टी इस तरफर हमारी अपनी छेत्र की विमिन्न प्रक पर गया था अब उसको और आगे ले जाने के लिए इसी प्रकार के मार्गों के अफशकता है पूर मुख्यमंत्री जी ने जो जिस प्रकार से काम किये थे हम सब जानते हैं के विकास के मामले में पूरा मंच हम सब मिलकर के घटा हो करके और आज जो नया एक नई अबारत ल करें जल मार्ग के मात्यम से भी बहुत बड़ी प्यमाने पे याता है की सब्बावना होगी और जल भी नहीं अब वह वायुमार्ग के बात भी करते हैं के रोपे और केबलकार केबलकार में भी वह चार या छे की नहीं 50-50 या यात्री बेड़ जाए उनको भी ले जा सकते अभी तो मैं सुनी रहा था भाईसाब के रहेते कि क्या ऐसा हो सकता कि भॉपाल के बड़े तालाब के उपर से पूरी की पूरी केबल कार निकाल दो और आज के जमाने में बोले कठीन काम भी नहीं है जिस पकार की कल्पणा है वो हमको लगता है कि कई वर असंभव तो नहीं है लेकिन तिसके रहते रहते कोई आसंभव नहीं है हमारे पास अपने असनसादन को बचाते वे अप विद्धित वाला वाहन क्या कोई कल्पना कर सकता था कि हमारी बसे इलेक्ट्रिक बसे सड़कता आजाए और कार सड़कता आजाए लेकिन ये हमारे भविश्ची की दुष्टी से भारत के संसावन के लिए खास करके पेट्रोल डीजल को लेकर के भारत की जो विद्वश्चों पर निर्भरता है उसके बिजाए ये हमारी जो वेकल्पिक मार की जो गवस्ता है ये वेकल्पिक जो वर्तमान की सोध हुई है उन सोध का लाब लेते वे जितने भी प्रकार सागे बढ़ सकते मैं आपको मार्दरसन करें मत्विदे सरकार आपके साथ कदम से कदम मिला के चलेगी और आज के सवसर पर मुरेना अंबा पोर्सा लगरी छेत्र के चार सो बानु करोड के राष्टी राजमार के इस काम की आज हमनी जो सिलान्यास किया है इसकी में छेत्रवास्यों को बदाई दना चाहूंगा चार सो तिर्यासी करोड की लागस से राजस्थान बाडर से शोपूर पोरस तक का जो नया निर्मानकारी का भूमी पुजन हो रहा है इसकी में छेत्र के इस्थानी राजवास्यों को बदाई दना चाहूंगा हमारी अटेर भिंड 348 करोड की लागस से जो भी है वो दो तीन सो करोड से सो उपर उपर की निर्मानकारे है ऐसा लगरा के वाकई परमात्मा की करपा है 417 क्रोड की लागत से गौरश श्यामपूर खंड इसी बरकार से 1989 क्रोड की लागत से श्यामपूर सभलपृ खंड नैनिर्मान के आज भूमी पूजन हुआ है 120 क्रोड की लागत से वियावरा बायपास का जिसका मैंने जिक्र थोड़ी दिर पहले किया है इसका आज भूमी पुजन हुआ है 214 करोड की लागस से सुजालपूर बाइपास खट यह हमारा बहुत महत्वका मार गए इससे इसकी बड़ी सोगात मिलेगी 329 करोड की लागस से मुलताई और यह खास करके मतिपदेश महराश्ट को जोड़ने वाला मुख्य मार गए इसका लाव हमारे मतिपदेश को मिलेगा और साथ में डेश वास्यों को भी मिलेगा महराश्ट को मिलेगा इसी प्रकार से कसरावत, सेलानिक, अर्गोन, विस्टान बाइपास मार के 468 करोड के विविन प्रकार के कामों का आज भूमी पुजन हो रहा है 461 करोड की लागत से सरवर देवला से पाल मतिपदेश और महराश्ट की सीमा का यह छेतर है इसका लाव हमको मिलने वाला है इसी प्रकार से पिछोर से दिनारा खंड के 426 करोड की लागत से राश्टी राजमर का यह नया आज भूमी पुजन हम करने जा रहा है इसी के साथ सा 370 करोड की लागत से गुजराच सीमा दाहोच से अंबुआ तक का नया निर्मान का आज भूमी पुजन यहां उस समय हो रहा है मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि जिस प्रकार से बुद्नी कंड साहागज खंड और भुपाल के अंदर का बाइपास जो सिंध्या चुराई से लगा करके रत्नागिरी तिराय तक अयोत्या बाइपास का खंड का जो एक हजार दो सो उन्चालिस क्रोड की लागत से पूरा नगर का हमारा नेत्रत यहां बेठा है मेरी अपनी ओर से इस नए निरमानकारी की बढ़ाई बहुत बहुत धनिवाद भारत मता कीज़े बहुत बहुत धनिवाद मानिनी मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मोहन यादर जी आपके ओजस्वी वच्छनों के लिए सम्रद्य प्रदेश की पहचान होती है सशक्त सड़के जिससे सशक्त समाज करता है जो कि मानिनी प्रदान मंत्री जी की इस्वपने विक्सित भारत की परिकल्पना के लिए सबसे ज़्यादा महत्पून है आगरे करना चाहेंगे जिनकी योग